नमस्ते दोस्तों, आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ मैगी की बिल्कुल ही नई रेसिपी। आपने मैगी बहुत तरीके से बनाए होंगे, लेकिन आप जब एक बार इस तरीके से बनाएंगे ना तो आप मैगी के फ़ैन हो जाएंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे लेंगे एक कढ़ाई, उसमें थोड़ा सा तेल डालकर एक प्याज को कट करके डाल देंगे। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं भूनना, बस थोड़ा सा चला लेना। उसके बाद इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी हमने लंबे स्लाइस में कट कर लिया है और इसे डालकर ना एक दो मिनट के लिए हम इन्हें भूनेंगे। उसके बाद कुछ मसाले इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक चम्मच मीट मसाला, एक चम्मच कश्मीरी मिर्च और एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर मैं ले रही हूँ। इससे ना मैगी बहुत ही तीखा चटपटा स्पाइसी बनकर तैयार होगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। अब मसाला भी हमें ज़्यादा नहीं भूनना, एक मिनट के करीब में भून कर इसमें एक डेढ़ गिलास के करीब में पानी डाल देंगे। पानी आप उतना ही डालें जितना आपको मैगी बनाना हो। ये मैगी ना बहुत ही टेस्टी बनता है। उसके बाद इसमें डाल देंगे मैगी में जो टेस्ट में करा था ना साथ में उसे। तो यहाँ पे हमें ना पाँच पैकेट मैगी बनाना है, तो यहाँ पे मैंने पाँच पैकेट मसाला भी यूज किया है। जितना मैगी था उतना ही मसाला हमने इसमें डाला। मैगी का मसाला तो ऐसे भी टेस्टी होता है, लेकिन जैसे मैंने बताया ना उन मसालों के साथ आप बनाएंगे ना तो ये बहुत ही स्पाइसी बनकर तैयार होगा और सभी को पसंद आएगा। आप एक बार इस तरीके से मैगी बना लेंगे ना तो आपको हमेशा लगेगा कि इसी तरह से मैगी बनाया जाए। और उसके बाद इसमें मैगी ऐड कर देंगे हम। और दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो मेरे चैनल को भी लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं कैसा लगता है आपको मेरा वीडियो। आप पसंद आए तो शेयर भी करें। इसी तरह उलट पलट करते हुए मैगी को हम इन मसालों में अच्छी तरह से पकाएंगे। तो आप तो जानते हैं मैगी बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस दो से तीन मिनट आपको लगेगा और ये बनकर तैयार हो जाएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट लगेगा, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा। देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है, देख कर ही मुंह में पानी आ रहा है। मुझे तो लगता है मैगी सभी को पसंद होगा। और इस तरह से आप बनाएंगे ना तो जिन्हें नहीं भी पसंद होगा उन्हें भी पसंद आएगा। तो मैगी यहाँ पे रेडी है, लीजिए मैं सर्व करके आपको दिखा रही हूँ। वैसे भी ये मैगी उनके लिए जो मैगी के दीवाने हैं, उन्हें किसी भी तरह से मैगी बनाए ना, बनाकर आप देंगे ना बहुत पसंद आता है। लेकिन इस तरह से बनाने का बात ही कुछ और है। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा। तो चलिए वीडियो फुल वॉच करने के लिए आपको thank.